Welcome back to our YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे यूपी के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज का राउंड वन का क्या कट ऑफ था, काउंसलिंग किस तरह से करवा सकते हैं आप, एंड राउंड टू का एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो सबसे पहला मेडिकल कॉलेज है वो है हमारा शारदा यूनिवर्सिटी। इस प्राइवेट मेडिकल कॉलेज का कट ऑफ जो है थोड़ा हाई जाता है, अराउंड 498 मार्क्स इसका राउंड वन का कट ऑफ गया है एंड इसकी ईयरली ट्यूशन फी है twelve lakh sixty nine thousand. Next college is Shri Ram Murti Smarak Bareilly, thirteen lakh seventy three thousand इसकी एनुअल ट्यूशन फी है एंड 471 मार्क्स इसका राउंड वन का कट ऑफ गया है। उसी तरह आप स्क्रीन पे देखेंगे Hind institute Muzaffar medical college, Hind institute of medical science Sitapur, KD medical college Mathura, इस तरह से सारे मेडिकल कॉलेज के आपको राउंड वन के कट ऑफ यहाँ दिखाई दे रहे हैं एंड उनकी ट्यूशन फी कितनी है एनुअली और उसके बाद कंप्लीट एमबीबीएस करने में आपको कितना पैकेज आ जाएगा, ये सारी चीज़ इस आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। तो हम सबसे पहले देखते हैं जो सबसे लोएस्ट मार्क्स पर मिला है इस बार कॉलेज, वो है नेशनल कैपिटल मेरठ। इस मेडिकल कॉलेज का जो कट ऑफ गया है ओनली 285 मार्क्स। 285 मार्क्स पर राउंड वन में इस कॉलेज की क्लोजिंग हुई है एंड इसकी एनुअल ट्यूशन फी है अराउंड twelve lakh nineteen thousand and इसकी जो पूरा पैकेज है वो है sixty five thousand, sorry sixty five lakh forty nine thousand के अराउंड आपकी कंप्लीट एमबीबीएस होगी। तो ये तो मैंने बताया आपको कि क्या कट ऑफ इस बार रहा है और आप स्क्रीन पर देख भी रहे हैं, बट राउंड टू का क्या कट ऑफ रहेगा और काउंसलिंग की प्रोसेस क्या है, किस तरह आप सही मेडिकल कॉलेज अपने मार्क्स के हिसाब से चूज कर सकते हैं, तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, google form फिल करना है आपको। एजुकेशन जी मेडिकल एजुकेशन काउंसलर है, वो पूरी तरह से गाइड करेंगे किस तरह आपको इन मेडिकल कॉलेज के लिए चॉइस फिलिंग करना है, क्या आपकी प्रोसेस होगी, ए टू जेड गाइडेंस आपको मिलेगी। तो आप एक बार, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करिएगा, वहाँ पे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर पर भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगा राउंड टू का। तो देखिए, जैसे 285 मार्क्स लोएस्ट मार्क्स हैं प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में यूपी में, तो अराउंड 265 मार्क्स, 260 मार्क्स के अराउंड ये जो मेडिकल कॉलेज है राउंड टू में क्लोज हो सकता है। इसी तरह सारे मेडिकल कॉलेज में 15 टू 20 मार्क्स का वेरिएशन आएगा राउंड वन के कंपैरिजन में। तो इस तरह से अगर आपके मार्क्स इस, अ, मेरिट लिस्ट जो आई, सॉरी जो फर्स्ट राउंड का अलॉटमेंट आया है उसके आसपास भी हैं और 15-20 मार्क्स कम है, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप यूपी में प्राइवेट मेडिकल कॉलेज लेना चाहते हैं तो आपको कॉलेज ज़रूर मिलेगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करना मत भूलना, उसमें दिए हुए कॉन्टैक्ट पर कॉन्टैक्ट करके सारी डिटेल आपको मिल जाएगी। Thank you so much for watching this complete video. Bye bye and take care.